क्या आप लोगों को मालूम है कि Netflix India का सब्सक्राइबर बेस यहाँ पे कितना है? वो है 5 मिलियन। लेकिन Netflix India के यूट्यूब चैनल पे 16.9 मिलियन सब्सक्राइबर है। कितनी कमाल की बात हो जाती है यार कि लोगों ने Netflix India के यूट्यूब चैनल को यहाँ पे ज्यादा नंबर में सब्सक्राइब रखा है, ऑलमोस्ट 3 गुना से भी ज्यादा। लेकिन netflix के India में जो ओटीटी के सब्सक्राइबर है वो 5 मिलियन है। और एक कंपैरिजन के बारे में बात बताऊं, India में जो नंबर 1 है ना वो है यहाँ पे डिज्नी प्लस Hotstar, जिसका सब्सक्राइबर बेस अराउंड 46 मिलियन है और Amazon Prime Video के सब्सक्राइबर बेस है 19 मिलियन। ये इसके पेड सब्सक्राइबर्स हो जाते हैं। और इन सब के चक्कर में netflix काफी ज्यादा पीछे है। तो आखिर netflix आखिर India में फेल कैसे हो रहा है? मतलब इतनी बड़ी कंपनी जो दुनिया में हर जगह अच्छा कर रही है, यूएस में वो नंबर 1 बैठे हुए हैं, काफी सारी कंट्रीज में नंबर 1 बैठे हैं, दुनिया भर के शोज बना रहे हैं। यहां तक कि netflix ने पिछले साल ओरिजिनल कंटेंट के ऊपर 17 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रहे थे, उसके बावजूद भी India जैसी कंट्री को आज क्रैक नहीं कर पाए। इवन netflix के जो सीईओ हैं रीड हेस्टिंग्स, वो खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर India में ऐसा क्या है वो क्रैक अभी तक नहीं कर पाया। चलिए आज इसकी के बारे में बात करते हैं, क्या India में netflix क्यों फेल हो रही है और किस तरीके से राइज अप भी कर सकती है। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है लाइक कर देना, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दो। और हाँ, netflix आप लोग देखते हो नहीं देखते ये बात भी आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हो। देखो, netflix की शुरुआत हुई थी जनवरी 2016 के अंदर, जब Netflix India में आया था। और netflix जब India में आया था तो उसकी प्राइसिंग बहुत ही ज्यादा स्टीप रखी गई थी, यानी कि उसकी कीमत यहाँ पे 800 रुपए पर मंथ रखी गई थी इनके यूएसडी वाले प्लान की, जो अभी 6 साल बाद इन्हें अकल आई कि इन्हें अभी कम कर देना चाहिए, जो कि जो काम इन्हें शुरुआत से कर देना चाहिए था। और netflix वहां पे ये लेकर आई थी कि उनका एक महंगा प्लान रहेगा, एक मिड टियर प्लान रहेगा 500 रुपए का, और एक महंगा प्लान रहेगा 800 का, 500 का, और भी चीजें रहेंगी। लेकिन बात यह कि जो प्लान्स की जो कीमतें थी वो यहाँ पे काफी ज्यादा थी। लोगों को यहाँ पे डायरेक्टली कार्ड वगैरह से पे करना था शुरू में, कोई यूपीआई वगैरह का भी ऑप्शन हुआ नहीं करता था, और इतना ज्यादा पैसा देंगे वो भी सिर्फ एक महीने का, ये netflix के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम हुई थी। और उस जमाने में मैंने भी netflix को देखा था अराउंड 2016 में जब netflix ओपन करी थी, तो उस जमाने में जो कंटेंट था ना वो बहुत ही ज़्यादा अमेरिकन हुआ करता था। मतलब अगर आपको हॉलीवुड की मूवीज़, यूएस बेस्ड शोज और मूवीज़ देखने हैं, वो सब आपको देखने को मिलते थे, कोई ऐसी एक्सक्लूसिविटी नहीं थी। हाँ, एक्सक्लूसिव शोज ये लोग वहाँ पे बना रहे थे, डेयर डेविल को ये लोग बना रहे थे और भी काफ़ी सारे शोज वगैरह बना रहे थे, जिसके लिए कुछ हद तक इस चीज़ को देखा जा सकता था, लेकिन उसका कैटलॉग इतना ज़्यादा बड़ा हुआ नहीं करता था। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह कि उसी समय यहाँ पे India में जमीन बनाई थी इन्होंने Amazon Prime Video ने और यहाँ पे Hotstar ने। और पता है इन दोनों क्यों यहाँ पे सक्सेसफुल हो गए? क्योंकि इन दोनों की यहाँ पे कीमतें काफी अच्छी रखी गई थी। Hotstar की कीमत तो शुरुआत में three sixty five rupees a year थी, जो कि बाद में 500 रुपए कर दी गई, और प्रीमियम कंटेंट के लिए 1000 से 1500 कर दिया गया। लेकिन उसके बावजूद भी Hotstar में काफी अच्छी वैल्यू थी, क्योंकि ये लोगों ने यहाँ पे टारगेट किया था India की क्रिकेट ऑडियंस को। और Hotstar के लिए सबसे ज्यादा सक्सेसफुल चीज बनी कि इतना बड़ा यूजर बेस उन्होंने यहाँ पे क्रिएट किया, वो था उनका क्रिकेट। क्रिकेट चाहे आईपीएल हो चाहे वर्ल्ड कप हो, India के मेजोरिटी मैचेस यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं Hotstar के ऊपर, और ये Hotstar के लिए सबसे बड़ा सक्सेसफुल चीज थी। Amazon Prime Video की शुरू हुई थी तो शुरुआत में एक एड ऑन सर्विस थी Amazon Prime मेंबरशिप पे, और शुरुआत में Amazon Prime membership India में सिर्फ पाँच सौ रुपए की हुआ करती थी पहले साल। उसके बाद उसका हजार और फिर आगे चल के और रेट इंक्रीज हुआ। लेकिन बात एक ही, जो Amazon की जो प्राइम मेंबरशिप थी वहां पे बस ये था कि आप ना अगर Amazon से ज्यादा शॉपिंग कर रहे हो तो आप पाँच सौ रुपए पे कर दो, आपको फ्री शिपिंग मिल जाएगी, और पाँच दस पंद्रह ऑर्डर के बाद तो आपका सारा पैसा वसूल हो जाएगा। और जो Prime Video वो एक बोनस की तरीके से, जहां पे आपको एडिशनल कंटेंट मिल जाएगा, आपको ऑनलाइन देखना है देखो, नहीं देखना है मत देखो, लेकिन वहां भी सिर्फ बेसिक कंटेंट था। लेकिन कहानी में ट्विस्ट आता है 2018 में, जब India में वेब सीरीज की यहाँ पे बाढ़ आना शुरू हो जाती है। देखो 2018 से पहले वेब सीरीज का कल्चर था लेकिन इतना पॉपुलर नहीं था। यहाँ पे 2018 से Amazon अपने प्राइम के कुछ शोज बनाने लग गया, Hotstar के कुछ शोज आने लग गए, और Netflix भी इस रेस में कूद गया कि India के लिए हमें ओरिजिनल कंटेंट बनाना पड़ेगा, तभी जाके यहाँ पे इनकी ग्रोथ हो पाएगी। और इसीलिए 2018 के अंदर Netflix वाले यहाँ पे अपना लाते हैं सेक्रेड गेम्स। अब सेक्रेड गेम्स देखा जाए तो India में इसकी पॉपुलैरिटी होती है, लोग इसके बारे में बात करते हैं, ऑब्वियसली काफी सारे लोग उसको पायरेट करके भी देखते हैं, लेकिन काफी सारे ऐसे लोग होते हैं जो इसके चक्कर में Netflix का सब्सक्रिप्शन लेके इसको एंजॉय करते हैं। लेकिन Netflix इस चीज को यहाँ पे कंसिस्टेंट नहीं रख पाया। देखो सेक्रेड गेम्स के बाद क्या हुआ कि इंडियन ओटीटी स्पेस में यहाँ पे TV shows, web series, web based movies, इन सब की बाढ़ आ गई, जहां पे कंटेंट बहुत सारा आ गया, बहुत सारे प्लेयर्स आ गए। एमएक्स प्लेयर जैसे एक फ्री यहाँ पे ओटीटी प्लेटफॉर्म भी आ गया, वूट आ गया, यहाँ पे काफी सारे आ गए जो यहाँ पे पहले रेगुलर शोज वगैरह दिखाई करते थे, वो अब डेडिकेटेडली कंटेंट बनाने लग गए इसके लिए। और यहाँ पे देखा तो कंपटीशन जिस तरीके से इंक्रीज हुआ, वैसे कंपटीशन इंक्रीज जो रहता है Netflix वो नहीं कर पाई। एक बात बताऊं आप लोगों को, Netflix के 70 टू 75% शोज ऐसे जो उन्होंने पिछले कुछ सालों में बनाए वो ईजिली फॉरगेटेबल है। इवन India के लिए अराउंड 80 टू 100 के करीबन उन्होंने शोज और मूवीज वगैरह डिजाइन करे बनाए, लेकिन उनमें से 75 टू 80% ऐसे जो ईजिली फॉरगेटेबल है। कोई ऐसी मेमोरेबल सीरीज या मूवीज ऐसी यहाँ पे नहीं है जिसको लोग यहाँ पे याद रख सकें। और ये Netflix के लिए सबसे बड़ी कमजोरी बन गया कि आज के समय में Netflix जो है वो यहाँ तक तो महंगा चार्ज कर रहा है, और महंगा चार्ज देने के कंपैरिजन में आपको जो चीज मिल रही है कंटेंट वो यहाँ पे लिमिटेड मिल रहा है और उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि मेजोरिटी कंटेंट यहाँ पे लोग हिंदी में बना रहे थे। India देखा तो बहुत ही ज्यादा डाइवर्स कंट्री, यहाँ पर रीजनल लैंग्वेजेस इतनी पॉपुलर है, जब दूसरे ओटीटी प्लेटफॉर्म रीजनल लैंग्वेज में फोकस करने लग गए, यानी कि India में तमिल चलती, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, मराठी, लोगों को अपनी रीजनल लैंग्वेज के अंदर कंटेंट जब देखना होता है ना, तो वो चीज यहाँ पे Netflix रह गया। इसके साथ ही बात की जाए तो ओटीटी पे मूवीज आने का कंसेप्ट कि जहां पे जो मेजोरिटी मूवीज है जो फिल्म थिएटर से हटने के बाद डायरेक्टली ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आते हैं, वहां भी Netflix लूज करके Prime Video के अगेंस्ट, क्योंकि Prime Video मेजोरिटी जो मूवीज है वो एक्वायर कर रहा था, netflix की क्वांटिटी और यहाँ पे कम हो गई। और इसके बाद यहाँ पे अब जाके netflix को अकल आई कि अब की इनके जो प्राइसेस थे बहुत ज्यादा महंगे थे और इनको अब सस्ता करना चाहिए। इवन बात किया तो बीच में इन्होंने टू हंड्रेड रुपीज का Mobile Only Plan भी निकाला था, जिसका बेनिफिट यहाँ पे ये था कि एग्जैक्टली आप मोबाइल फोन के अंदर ही netflix एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन वो मोबाइल ओनली होगा और हर महीने उसके पे करने पड़ेंगे। पहले यहाँ पे सिर्फ आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते थे, अब यहाँ पे लोग यूपीआई का भी ऑप्शन लेके आए। इसके बाद अब जाके पहली बार उन्होंने यहाँ पे रेट कम करे, क्योंकि इन्हें मालूम है कि इस पर्टिकुलर रेट पे India में और पेनिट्रेट नहीं कर सकते, इन्हें अपने रेट पहले से ज्यादा गिराने पड़ेंगे, क्योंकि India में अगर अफोर्डेबल नहीं रहेगा कोई भी सेगमेंट तो netflix के लोग यहाँ पे पैसा नहीं देंगे। इसके साथ ही यहाँ पे बात की जाए तो netflix के साथ कुछ अच्छी चीजें भी थी। देखा जाए तो netflix की ऐप सुपर ऑप्टिमाइज है, हर एंड डिवाइस के अंदर बहुत अच्छे तरीके से चलती है, साथ ही साथ टेक्नोलॉजिकली एडवांस भी है, सबसे ज्यादा अल्ट्रा एच डी कंटेंट भी netflix के अंदर अवेलेबल है, एच डी आर वाला कंटेंट भी netflix के अंदर अवेलेबल है। ये लोग डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं। netflix के अंदर फीचर्स भी इंक्रीज होते रहते हैं, इसका यूआई टाइम टू टाइम बदलता रहता है, एल्गोरिदम बदलती रहती है, लोगों को नया कंटेंट सजेस्ट करती रहती है। तो ये कुछ चीजें हैं netflix के साथ। लेकिन जो टारगेट ऑडियंस होती है ना टीयर टू टीयर थ्री सिटीज में, उन्हें यहाँ पे क्रैक नहीं कर पाया। हालांकि ऐसा नहीं कि netflix के पास रीजनल कंटेंट नहीं है, कुछ अच्छे शोज मूवीज इन्होंने बीच बीच में बनाए थे, लेकिन उसकी क्वांटिटी यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं कर पाए। जैसे यहाँ पे फ्री में आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जो चीज़ें मिल रही है ना, उनसे कॉम्पिटिशन कर पाना ये प्रॉब्लम थी। इसके साथ ही बात किया तो netflix ने दूसरी चीज़ भी खेली थी यहाँ पे, वो था इंटरनेशनल कंटेंट को प्रमोट करना। और thanks to that कि India में आज के समय में जो इंटरनेशनल कंटेंट है वो netflix पे अभी सबसे ज़्यादा है। जिसकी बात करें netflix ने स्पेनिश और मनी हाइस्ट को प्रोड्यूस किया था, स्क्विड गेम को ये लेकर आए जो कि काफ़ी बड़ा ब्लॉकबस्टर हिट हो गया यहाँ पे, जर्मन शो डार्क काफ़ी बड़ा हिट हुआ था। इस टाइप के जो बड़े बड़े शोज थे जो पहले India की ऑडियंस मिस कर जाती थी, वो सब उन्हें देखने को मिला। काफ़ी सारे कोरियन शोज थे जो बहुत अच्छे थे, जो India में आके कमाल कर सकते थे, जिसे India के लोग यहाँ पे पसंद कर सकते हैं, वो चीज़ यहाँ पे लेके आए। तो देखा है तो इंटरनेशनल कंटेंट के ऊपर तो उनका फोकस काफी ज्यादा अच्छा है, लेकिन अभी भी जो लोकल रीजनल कंटेंट है ना, वो यहाँ पे इनका फोकस में कमी है। इसके साथ ही जो एशियन रीजन में जो मेजोरिटी पैसा इन्वेस्ट हो रहा है, यहाँ पे जो मेजोरिटी पैसा जा रहा है वो कोरियन सीरीज के ऊपर जा रहा है, India को थोड़ा कम मिल रहा है। अगर ये चीज यहाँ पे इंप्रूव हो जाए, netflix पहले से ज्यादा स्पेंड करे और बेटर कंटेंट यहाँ पे लेके आए, तो वो netflix के लिए सबसे बड़ी चीज हो सकती है। इसके साथ ही netflix वालों ने बीच में टाई अप्स वगैरह करे वोडाफोन आइडिया, एयरटेल, जियो वगैरह के साथ कि netflix का सब्सक्रिप्शन और दिया जा सके, लेकिन इससे भी थोड़ा बहुत ही बूस्ट मिला, क्योंकि अभी भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम netflix के साथ है वो है कीमतों की। netflix का जो सबसे सस्ता प्लान है मोबाइल ओनली वाला, वो डेढ़ सौ रुपये का है, दो सौ रुपये में आप स्क्रीन वाला यहाँ पे आप देख सकते हो, पाँच सौ रुपये में एच डी वाला प्लान है और अल्ट्रा एच डी यहाँ पे साढ़े छः सौ रुपये का पड़ता है।
और अभी भी इंडिया जैसी कंट्री के हिसाब से ये चीज़ बहुत ज़्यादा है। मेरे हिसाब से इन्हें ईयर लॉन्ग प्लान्स भी लाने चाहिए जिसके अंदर आप साल भर का लेते हो तो आपकी कीमत कम हो जाएगी। जैसे कि एक हज़ार रुपये में मोबाइल ओनली प्लान लें साल भर का तो शायद लोगों को ये चीज़ यहाँ पसंद आए, या फिर पंद्रह सौ रुपये में नॉर्मल वाला प्लान लेके आए, कुछ ऐसे प्लान्स लेके आए जो रीजनेबल हो, यहाँ पे लोग उस चीज़ को डाइजेस्ट कर पाए ऐसे प्लान्स को, तब जाके netflix यहाँ पे सक्सेसफुल हो सकता है। क्योंकि जहाँ दूसरे ओटीटी प्लेटफॉर्म सक्सेसफुल इसलिए हुए, अपने कंटेंट को लेके आए, किसी ने क्रिकेट के ऊपर फोकस किया, किसी ने मूवीज के ऊपर, किसी ने रीजनल शोज के ऊपर, किसी ने वेब सीरीज के ऊपर, हर कोई अपनी यूएसपी बना के आगे बढ़ गया। लेकिन netflix वाले अभी भी इस चीज को नहीं कैश इन कर पाए, सिर्फ अपने इंटरनेशनल शोज और जो एलिट क्लास होती है ना उसी पे फोकस करके ये लोग अभी तक यहाँ पे जमे हुए हैं। और इसी चक्कर में जब दूसरे प्लेटफॉर्म से वो यहाँ पे राइज कर रहे हैं, जैसे बात करें जी फाइव यहाँ ग्रो कर रहा है, सोनी लिव ग्रो कर रहा है, M X player TV grow कर रहा है अपने प्रीमियम मॉडल के साथ, वूट यहाँ पे ग्रो कर रहा है, लेकिन netflix की यहाँ पे जो ग्रोथ है वो एक तरह से स्टेगनेंट हो गई। तो शायद उन्हें कुछ चीजें यहाँ पे चेंज करने की जरूरत है, कंटेंट वाइज भी, प्राइसिंग वाइज भी, तभी स्पेस में यहाँ कुछ किया जा सकता है। क्योंकि netflix देखा तो प्राइम जैसा नहीं है कि यहाँ पे अमेजन के दूसरे बेनिफिट्स यहाँ पे आपको देखने को मिल गए, ये चीज यहाँ पे अभी नहीं है। तो शायद इन्हें यहाँ पे काम करने की जरूरत है और कुछ ब्लॉकबस्टर शोज लाइन से निकालने की जरूरत है, क्योंकि जब तक इनके काफी बड़े बड़े ब्लॉकबस्टर शोज लाइन से नहीं आएंगे तब तक दिक्कत होगी। इवन ये भी पता चला था कि टॉप 15 जो शोज आए थे सब्सक्रिप्शन बेस्ड सर्विसेज पे पिछले साल इंडिया के अंदर, उसमें सिर्फ एक ही यहाँ पे netflix के अंदर अवेलेबल था। तो अब देखते हैं आने वाले फ्यूचर में netflix का क्या होता है, क्योंकि एक जमाने में तो बहुत प्रॉमिस तरीके से आए थे, बहुत सारी चीजें लोग प्रॉमिस कर रहे थे, लेकिन इवोल्यूशन इसका काफी इंटरेस्टिंग हुआ। अभी इस समय देखा जाए तो यूट्यूब के अंदर भी ये अपने यूट्यूब चैनल पे दूसरे यूट्यूबर्स को बुला के अपने कंटेंट को प्रमोट करवाते हैं ताकि उनकी ऑडियंस आए, इनके साथ इंगेज करे और आगे चल के netflix का सब्सक्रिप्शन ले और जिस शो को ये लोग प्रमोट करवा रहे हैं उस शो को वहां जाके देखें। लेकिन जो कन्वर्जन रेशियो है ना वो ऐसा होता है कि उस यूट्यूबर के चक्कर में यूट्यूब चैनल तक आ जाते हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं, लेकिन एक्चुअली में वो शो मूवी देखने के लिए लोग टेलीग्राम पर ही जाते हैं, आज भी netflix का सब्सक्रिप्शन नहीं ले रहे। तो ये एक चीज़ है, क्या इंडिया के लोग क्या टेलीग्राम या दूसरे ओटीटी ऐप्स को छोड़ के netflix के ऊपर जाएंगे या फिर ऐसी चीज़ें कहानी आगे के समय में चलती रहेगी, ये एक देखने वाली बात होगी। क्योंकि netflix को सच में यहाँ पे अपने कंटेंट और प्राइसिंग को अभी और भी ज्यादा कंट्रोल करने की जरूरत है, तभी जाके कुछ चीजें यहाँ पे बेटर हो सकती है। बाय the way, आप लोग का यहाँ पे क्या ओपिनियन है, क्या आप लोग netflix यहाँ देखते हो या फिर आप लोग भी टेलीग्राम या दूसरे ओटीटी ऐप्स को यूज करते हो, ये बात आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर।